नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं। इस सेकंड पार्ट है ये दोस्तों, चैप्टर टू है क्लास एट की एनसीईआरटी की ज्योग्राफी का किताब का। इससे पहले का जो कंटेंट है इस चैप्टर का वो मैं कंप्लीट कर चुका हूं, चूंकि ऑब्वियसली बात है बड़ा चैप्टर है इसलिए इसको दो भागों में कंप्लीट करना पड़ा है। यहाँ पे हम लोग शुरुआत करेंगे दोस्तों वाटर से। एक इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे दे रखा है, एक्चुअली दो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पे दे रखे हैं, मैं बता देता हूं आपको। देखिए जो ह्यूमन कंजम्पशन है वाटर का वो कितनी तेजी से बढ़ रहा है, ये इन दो फैक्ट से आपको पता चलेगा। 1975 में जो ह्यूमन कंजम्पशन था वाटर का वो था 3850 सीयू किलोमीटर पर ईयर। ये सीयू किलोमीटर पर ईयर जो है ना दोस्तों, ये वाटर के फ्लो की यूनिट है। The amount of water flow को एक यूनिट में मेजर किया जाता है, तो ये सीयू मीटर पर ईयर भी होता है, क्यूबिक किलोमीटर पर ईयर भी होता है। ये CU actually cubic metre per year है, क्यूबिक किलोमीटर पर ईयर होता है। तो ह्यूमन कंजम्पशन जो था वाटर का 1975 में 3850 क्यूबिक किलोमीटर पर ईयर था और 2000 तक आते आते ये 6000 क्यूबिक किलोमीटर पर ईयर हो गया है। आप समझ सकते हैं कितनी तेजी से ह्यूमन कंजम्पशन वाटर का बढ़ा है। अब यहाँ पे वाटर के बारे में इंफॉर्मेशन देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए, हो सके तो इसको शेयर कर दें। वाटर एक वाइटल रेन्यूएबल एनर्जी सोर्स है, नेचुरल सोर्स है। आप जानते हैं कि हमारे जो अर्थ है उस अर्थ का लगभग तीन चौथाई भाग, तीन चौथाई यहाँ पे लगभग 75% बोला जा रहा है, तो three fourth of the earth surface is covered with water. इस तीन चौथाई भाग में हमारे ओशंस भी हैं और फिर हमारे लैंड एरिया के जो रिवर्स हो गई, जो आपकी लेक्स हो गई, ये सब भी हैं। इसीलिए हमारे जो प्लेनेट है उसको वाटर प्लेनेट कहा जाता है, क्योंकि बहुत ज्यादा पानी है। अब आप देखोगे दोस्तों लाइफ की शुरुआत कहां हुई? लाइफ की शुरुआत इन्हीं ओशंस में हुई थी। आज तो हजारों लाखों साल पहले जो प्रिमिटिव ओशंस बोले जाते हैं, उन प्रिमिटिव ओशंस में 3.5 बिलियन ईयर्स बैक लाइफ की शुरुआत हुई। और आज की डेट में भी हमारे जो ओशंस हैं they cover two by third of the earth surface and support a rich variety of plant and animal life. अब देखिए यहां पे ऊपर आपको दिखा है three by fourth of the earth surface is covered with water, और यहां पे लिखा है, ध्यान दीजिए, two by third of the earth surface covered by ocean, यानी ओशंस का कवर लगभग 66% है। बचे 33% में लैंड है, उस 33% में भी बहुत जगहों पे लेक्स हैं, रिवर्स हैं। इसलिए समझ गए ना कि ओवरऑल अर्थ की 75% इज ऑक्यूपाइड बाय वाटर, जिसमें से 66% इज ऑक्यूपाइड बाय ओशंस, और बाकी बचा हुआ जो 9% लगभग है वो रिवर्स, फ्रेश वाटर, लेक्स और जो दूसरी वाटर बॉडीज है उनका है। अब जो ओशन वाटर है उस ओशन वाटर में बहुत सी प्लांट लाइफ है, बहुत सी एनिमल लाइफ है, फिशेस, बहुत तरीके के प्लांट, क्रस्टेशियंस, जाने किस किस तरीके की वैरायटी होती है ओशंस में। ओशन का पानी वैसे तो सलाइन होता है, उसमें वाटर कंटेंट ज्यादा होता है, तो जो प्लांट और एनिमल लाइफ वहां पे रह रहे हैं वो उससे एक्लिमेटाइज हो चुके हैं, बट ह्यूमंस के लिए वो ओशन का पानी पीने वाला नहीं होता है। तो हम वो ओशन का पानी हमारे लिए किसी काम का नहीं है। हमारे लिए काम का क्या है? फ्रेश वाटर, जो कि है ओनली 2.7%।
तो आप देखोगे ये जो 2.7% पानी है टोटल का, उसमें से 70% आपका आइस शीट्स में है, ग्लेशियर्स में है, अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और माउंटेनियस रीजन्स। एक्चुअली पानी कितना फ्रेश वाटर के टर्म्स में अवेलेबल है, इसकी बहुत सी एक्सरसाइजेज मैं पहले के एनसीईआरटीज में करा चुका हूं। अगर आपने ध्यान से मेरे पहले के एनसीईआरटीज देखी हैं तो आपको पता होगा। और दोस्तों, अगर आप यूपीएससी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम पर्पज से पढ़ रहे हैं, छठे से लेकर बारहवीं तक मैं जितनी भी एनसीईआरटीज बना रहा हूं सारी देख लीजिएगा। बहुत से कंसेप्ट हैं जो कि उन एनसीईआरटीज में नहीं है, बट मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, उनको प्रॉपर फिगर्स के साथ आपको डिस्प्ले किया है, इसलिए जरूरी है कि आप सारी देखें। फिर जो एंटार्क्टिका, ग्रीनलैंड और माउंटेन रीजन्स में आइस शीट और ग्लेशियर्स हैं, वहां तक हम पहुंच नहीं सकते, उनकी लोकेशन इनएक्सेसिबल है। तो आप कह सकते हो केवल एक percent of the fresh water is available to us. तो ये ओवरऑल पानी का केवल 2.7% फ्रेश वाटर है। इस 2.7% का भी 70% आइस शीट और ग्लेशियर के फॉर्म में है। ओके, तो यानी कि जो टोटल फ्रेश वाटर है उसका केवल 1% हमारे पास अवेलेबल है। किस फॉर्म में? ग्राउंड वाटर के फॉर्म में, रिवर्स के फॉर्म में, लेक्स के फॉर्म में। ओके, और एटमॉस्फेयर में जो वाटर वेपर है वो भी इसी 1% में आता है। इसीलिए आप कह सकते हो कि फ्रेश वाटर सबसे प्रीशियस रिसोर्स है हमारे लिए। अब देखिए, वाटर की जो टोटल क्वांटिटी है वो कांस्टेंट रहती है, ना वो कम हो सकती है ना वो ज्यादा हो सकती है। उसका बस फॉर्म बदलता रहता है, उसका वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है। तो वही वाटर आपको एक कांस्टेंट मोशन में नजर आएगा, वही वाटर आपको ओशंस में नजर आएगा, वही वाटर इवेपोरेट होके एटमॉस्फेयर में पहुंच जाएगा, बारिश होके सरफेस पे गिर जाएगा, रन ऑफ होके रिवर्स के माध्यम से ओशन में चला जाएगा। तो ये जो वाटर है घूमता रहता है किसमें? वाटर साइकिल में। तो कांस्टेंट मोशन में रहता है, हालांकि जो ओवरऑल क्वांटिटी है वाटर की वो सेम है, जो ओवरऑल वॉल्यूम है वो सेम है। एक फैक्ट है यहाँ पे दोस्तों, एक टैप ड्रिपिंग, एक टैप जिससे पानी चू रहा है, एक साल में 1200 लीटर ऑफ पानी को बर्बाद कर सकता है। और टैप से जो पानी आता है दोस्तों वो एक्चुअली में फ्रेश वाटर है। आप देखिए, ह्यूमंस पानी को बहुत सारे पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करते हैं, पीने और धोने के लिए ही नहीं, बहुत सारे प्रोडक्शन प्रोसेस में भी इस्तेमाल होता है। तो एग्रीकल्चर में फसलों को उगाने में, एग्रीकल्चर में एनिमल हस्बेंड्री में आता है, तो एनिमल हस्बेंड्री में ये आप समझ सकते हैं एनिमल्स को पानी पिलाने के लिए, एनिमल रिक्वायरमेंट के लिए। फिर इंडस्ट्रीज में भी पानी का इस्तेमाल होता है, तो थर्मल पावर प्लांट्स में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए एज अ कूलेंट पानी का प्रयोग किया जाता है। फिर जो डैम्स होते हैं उनमें पानी भर लिया जाता है, उन डैम से पानी छोड़ा जाता है, उससे टरबाइन घुमाई जाती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। तो इंडस्ट्रीज में, डैम्स में, थर्मल पावर प्लांट्स में, एग्रीकल्चर में, हर जगह पे पानी का प्रयोग हो रहा है। प्रॉब्लम यह है हम इसमें फ्रेश वाटर रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर हमारी आबादी लगातार बढ़ रही है, केवल इंडिया की नहीं दुनिया भर की आबादी बढ़ रही है, जिसके चलते खाने की और कैश क्रॉप्स की रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है। अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहे हैं, जिसके चलते फ्रेश वाटर सप्लाई कम हो रही है। तो या तो फ्रेश वाटर के सोर्सेस सूख रहे हैं या वो गलत गंदे हो जा रहे हैं पॉल्यूशन की वजह से। और हमारे पास फ्रेश वाटर सोर्सेज लिमिटेड हैं, इसलिए ये एक बहुत अर्जेंट रिक्वायरमेंट है कि अपने फ्रेश वाटर सोर्सेज को जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा बचाया जाए।
यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे एक एक्टिविटी दिखाई गई है, बस आपको काम की चीज बता रहा हूं। एक पर्सन एक दिन में पानी कितना इस्तेमाल करता है, तो लगभग 3 लीटर पानी वो पीता है। कुकिंग के लिए 4 लीटर पानी इस्तेमाल होता है एक आदमी के लिए, बाथिंग के लिए 20 लीटर, एक बाल्टी में माना जाए कि एक बाल्टी 20 लीटर की और आपने एक बाल्टी में नहा लिया। हालांकि जो लोग शावर में नहाते हैं आप समझ ही सकते हो कि 20 लीटर का 3-4 बाल्टी बह जाता होगा। फ्लश करने में 40 लीटर, वॉशिंग करने में, कपड़े धोने में 40 लीटर, वॉशिंग यूटेंसिल्स 20 लीटर, गार्डनिंग 23 लीटर। आप समझ रहे हैं ना फ्लशिंग कौन सी वाली फ्लशिंग है। तो लगभग देखा जाए तरीके से इस्तेमाल करें तो एक आदमी 150 लीटर पानी इस्तेमाल करता है एक दिन में। ओके, 150 litre of water he is using in one day. अब देखिए दोस्तों, क्या ये 150 लीटर से कम में हम अपना काम चला सकते हैं? बिल्कुल चला सकते हैं, लेकिन यह बोला जाता है कि अगर इस 150 लीटर में भी हम चला लें तो बड़ी बात है। हम बहुत ज्यादा पानी बर्बाद करते हैं, खासकर वो लोग जिनके पास अभी पानी है। यूपी के, राजस्थान के इलाकों में आप चले जाइए, जहां जहां पे पानी कमी नहीं है, जहां जहां पे सबमर्सिबल पंप लगे हैं, अभी भी ग्राउंड वाटर ढाड़ ढाड़ निकाले जा रहे हैं। लोगों को लगता है कि कभी खत्म ही नहीं होगा, जिस दिन खत्म हो जाएगा सबको कहते हैं ना कि समझ में आ जाएगी वैल्यू क्या होती है पानी की। फिर आगे देखते हैं, एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है वाटर स्कार्सिटी को समझने के लिए दोस्तों, हम अपने देश में एक जगह है अमरेली सिटी नाम से, सौराष्ट्र रीजन में पड़ती है ये। यहां पे वाटर मार्केट चलता है दोस्तों। वाटर मार्केट मतलब यहां पे लगभग 1.25 लाख की पॉपुलेशन है, इनके पास खुद का अपना कोई पानी नहीं है, तो ये आसपास के तालुके से, रीजन से, सिटी से जो पानी आता है उसको ये लोग खरीदते हैं, पूरे के पूरे टैंकर खरीद के लेके जाते हैं, वहां पे पानी है ही नहीं। तो इन जगहों पे जो लोग रहते हैं, आप समझ सकते हैं, इन जगहों से आप समझोगे कि पानी की असलियत, असली वैल्यू क्या है। Water Availability की बात की जाए दोस्तों तो दुनिया भर में बहुत जगहों पे पानी की कमी है। अफ्रीका में, वेस्ट एशिया में, साउथ एशिया में, western USA, north west Mexico, parts of South America और पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया फ्रेश वाटर सप्लाई में इस समय पे स्ट्रगल कर रहा है। वो क्लाइमेटिक जोन्स जहां पे ड्रॉट्स आने के बहुत ज्यादा चांसेस है, वहां पे भी वाटर स्कार्सिटी रहती है। और देखिए ये जो वाटर स्कार्सिटी है इसका एक मेन प्रोमिनेंट रीजन है वेरिएशन इन सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन। बहुत सी ऐसी जगहें दोस्तों जहां पे क्या होता है कि पानी जो बरसता हुआ पानी, रेन वाटर है, उस रेन वाटर पे बहुत हद तक लोग डिपेंड करते हैं। अगर पानी नहीं बरसा तो वहां पे ड्रॉट आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स में जो एग्रीकल्चर होता है राजस्थान में, अब तो खैर पंजाब और यूपी के इलाकों में ग्राउंड वाटर धड़ल्ले से निकाल रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी फ्री कर रखी है रूरल एरियाज में। बट पहले क्या होता था कि जब इस तरीके की टेक्नोलॉजी नहीं थी तो बहुत ड्रॉट्स पड़ते थे इन इलाकों में दोस्तों। क्यों? क्योंकि अगर पानी नहीं बरसा तो इनके पास इरिगेशन के लिए पानी नहीं रहेगा। और अभी के डेट में ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, यूपी के जो किसान है ना, ये इतनी धड़ल्ले से ग्राउंड वाटर से पानी निकाल रहे हैं ना, जिस दिन ये ग्राउंड वाटर खत्म हो गया, ये जो ओवर एक्सप्लॉयटेशन चल रहा है वाटर रिसोर्सेज का, जिस दिन ये पानी खत्म हो जाएगा इनके यहाँ पे फिर से ड्रॉट आ जाएंगे, क्योंकि पानी रहेगा ही नहीं यूज करने के लिए।
तो ये है, पानी की कमी होने की बहुत सी वजहें। पानी ना बरसा तो कमी, किसी साल कम बरसा तो कमी, अगर वहां के जो ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज है जल्दी डिप्लीट हो गए तो कमी, नदियां या कैनाल सूख गई तो कमी, बहुत सारे तरीके हैं। पानी गंदा भी हो जाता है दोस्तों। आप देखिए यहाँ पे river Yamuna is getting polluted due to sewage, industrial effluents and garbage. Yamuna की हालत तो भाई बहुत ही खराब है, बहुत ज्यादा खराब है। अगर आपको यमुना की हालत देखना है तो आप सबसे बेस्ट एग्जाम्पल बताता हूं, दिल्ली में यमुना की नदी के किसी भी किनारे पे चले जाइए, इतनी गंदी है यमुना नदी है। पहले तो क्या होता था कि दिल्ली में लोगों से कहा जाता था कि भाई नदियों में डुबकी लगा लो आपके पाप धुल जाएंगे। अब तो भाई नदियों में अगर आपने घुस भी गए तो आप बीमार पड़ जाओगे, ये वाले हालात हैं। तो यहाँ बात करते हैं Conservation of Water Resources की। तो देखिए क्लीन और एडिक्वेट वाटर मिलना आज की डेट में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन गई है, ना केवल इंडिया में, पूरी दुनिया में। और बहुत जगहों पे स्टेप्स भी लिए जा रहे हैं कि भाई इस वाटर रिसोर्स को बचाया जाए, वाटर एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, इसका ओवर यूज ना किया जाए, इसको पॉल्यूशन से बचाया जाए। पॉल्यूशन से बचाने का क्या तरीका है? तो देखिए जो इंडस्ट्रियल कंपनीज हैं जो कि अपनी गंदगी बाहर निकालती हैं, सीवेज बाहर निकालती हैं, ये सीवेज अगर वो अनट्रीटेड या पार्शियली ट्रीटेड अगर पानी के रिसोर्सेज में छोड़ देंगे तो ये सीवेज उन पानी के रिसोर्सेज को गंदा कर देगा, क्योंकि इन सीवेजेस में बहुत सारे केमिकल्स वगैरह होते हैं, बहुत सारे इनऑर्गेनिक केमिकल्स होते हैं जो कि ब्रेक डाउन नहीं होते। इनफैक्ट ऑर्गेनिक केमिकल्स को भी नहीं डिस्चार्ज करना चाहिए। तो ये बोला जाता है कि भाई ये जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स हैं, जो सीवेज हैं, इनको पहले आप प्रॉपरली ट्रीट करिए, इनके केमिकल्स को आप पूरी तरीके से न्यूट्रलाइज करिए और जो हार्मलेस आपके पॉल्यूटेंट्स हैं उन्हीं को डिस्पोज करिए। ये बात बोली गई। फिर इनका जो सीवेज होता है इसमें नाइट्रेट्स, मेटल्स और पेस्टिसाइड्स होते हैं। ये नाइट्रेट्स, मेटल्स और पेस्टिसाइड्स पानी में पहुंच गए, उस पानी से वो फिश में पहुंच जाएंगे, फिश से वो ह्यूमंस तक पहुंच जाएंगे, पूरी की पूरी ह्यूमन चेन को वो कंटेमिनेट कर देंगे। जैसा कि बताया, इनमें से बहुत सारे केमिकल्स नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं, ह्यूमन बॉडीज में अगर वो पहुंच गए तो वो एक्यूमुलेट होते जाएंगे और फिर वो कैंसर बन के और बहुत अलग-अलग तरीके की बीमारियां बन के सामने आएंगे। फिर जो वाटर पॉल्यूशन है दोस्तों, इस वाटर पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। कैसे? कि इन वाटर बॉडीज में जो केमिकल एफ्लुएंट्स डाले जा रहे थे कंपनियों के द्वारा, उनको भाई प्रॉपर तरीके से ट्रीट किया जाए, उनका डिस्पोजल हो सके तो कहीं और किया जाए, प्रॉपर तरीके से डिस्पोजल किया जाए, सीधे सीधे पानी में ना फेंका जाए। और इनकेस अगर आप पानी में फेंक भी रहे हो तो तरीके से फेंको। ओके, फिर ज्यादा से ज्यादा फॉरेस्ट लगाया जाए, Vegetation कवर लगाया जाए। फॉरेस्ट लगेंगे, Vegetation कवर लगेंगे तो सरफेस रन ऑफ कम होगा, सरफेस रन ऑफ कम होगा तो अंडरग्राउंड वाटर जल्दी रिप्लेनिश होगा। क्या होता है दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया एनसीईआरटी में कि जहां पे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, पानी अगर वहां पे गिरेगा, चाहे वो फ्लो के फॉर्म में आ रहा हो रिवर के, चाहे वो ऊपर से बारिश के फॉर्म में गिर रहा हो, उस पानी को इन क्रॉप्स की, इन पेड़ों की जड़ें पकड़ के रखेंगी और जल्दी आगे बहने नहीं देंगी। तो ना ही पानी का इरोजन होगा और ना ही सॉइल का इरोजन होगा। फिर यही पानी इन्हीं जड़ों से धीरे धीरे सीप करता हुआ अंडरग्राउंड वाटर में पहुंच जाएगा और अंडरग्राउंड एक्विफायर्स को रिफिल करेगा।
इसीलिए vegetation cover, tree cover, forest cover हमारे लिए इतना जरूरी बताया जाता है। एक और तरीका होता है सरफेस रन ऑफ को रोकने का। सरफेस रन ऑफ मतलब पानी सरफेस पे गिरा और बह गया और बह के वेस्ट हो गया, इसको सरफेस रन ऑफ कहते हैं। जो भी पानी हमारी जमीन में गिर रहा है उसको हम यूज करें। तो एक तरीका तो ये हो गया ज्यादा ज्यादा Vegetation लगा के। दूसरा तरीका हो गया Water हार्वेस्टिंग। आप कुछ ऐसे बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स लगाइए जिसमें पानी को स्टोर कर लीजिए। उसी Water हार्वेस्टिंग के थ्रू आप सीधे सीधे अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड एक्विफायर्स को रिचार्ज भी कर सकते हैं। रेन Water हार्वेस्टिंग मैंने आपको पढ़ाई है दोस्तों, मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, यूट्यूब में आपको मिलेगा वीडियो, वहां पे देखिए रेन Water हार्वेस्टिंग के अलग अलग हर तरीके मैंने बताया, अर्बन एरियाज में, रूरल एरियाज में, हर जगह पे, ठीक है। तो इस Water हार्वेस्टिंग के चलते जो पानी नीचे गिर रहा है उसको आप स्टोर करके रख सकते हो, और जब पानी की कमी होगी तो इसी पानी को आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब देखिए Water हार्वेस्टिंग के थ्रू भी जो पानी आएगा उसको सारी जगहों पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, बट फिर भी गार्डनिंग में, फिर आपका गाड़ी वगैरह धुलने में, जो आपके ऐसे काम होते हैं बाथरूम में, इन सब जगहों पे आप इस्तेमाल कर सकते हो। रेन Water का इस्तेमाल आप नहाने में नहीं कर सकते, पीने में नहीं कर सकते, खाना बनाने में नहीं कर सकते, बट बाकी चीजों में तो कर सकते हो ना। तो भाई रेन Water हार्वेस्टिंग जरूरी है। फिर जो कैनाल से गांव में इरिगेशन किया जाता है, जरूरी यह है कि उन कैनाल्स का और उन पाइप्स को प्रॉपरली लाइन किया जाए। अगर उन पाइप्स को प्रॉपरली लाइन किया जाएगा तो पानी सीप नहीं करेगा, उसमें से वेस्ट नहीं होगा। पानी को इरिगेशन में इफेक्टिवली इरिगेशन में इफेक्टिवली यूज करने के लिए स्प्रिंकलर्स का प्रयोग किया जा सकता है। स्प्रिंकलर्स में क्या होता है आप देखिए दोस्तों, ये एक पाइप है, ये पाइप यहाँ स्प्रिंकलर से जुड़ा है, ये स्प्रिंकलर चारों तरफ घूम के पानी के आस पास फेंक रहा है और पौधों को प्रोवाइड कर रहा है पानी। अब देखिए जिस पानी के थ्रू, जिस पाइप के थ्रू ये पानी स्प्रिंकलर में पहुंच रहा है, इस पाइप में लीकेज बहुत कम होगी। ओके, ये बात बोली गई। कैनाल से जो पानी ओपनली आता है दोस्तों, उसमें लीकेज ज्यादा होता है। तो यहां पे बोला यह जा रहा है कि लीकेज को हमको मिनिमाइज करना है। इरिगेशन में केवल उतना पानी प्रयोग करिए जिससे इरिगेशन हो और वो पानी बर्बाद ना हो। खास बात क्या होता है कि वो जगह है जहां बहुत ज्यादा गर्मी होती है वहां पहुंच जाता है, इवेपोरेशन होता है। इवेपोरेशन के चलते पानी या तो जमीन में जल्दी ट्रिकल कर जाएगा या फिर बहुत जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा। और चूंकि वो एक वैल्यूएबल रिसोर्स है, वहां वैसे ही पानी नहीं है, तो जरूरी यह है कि वहां पे ड्रिपिंग के प्रोसेस को यूज करके, ठीक है, इस स्प्रिंकलिंग के प्रोसेस को यूज करके आप ज्यादा से ज्यादा पानी को इरिगेशन में प्रयोग करें और उसको वेस्ट ना होने दें। स्प्रिंकलर में आप देख रहे हो क्या हो रहा है दोस्तों, ये स्प्रिंकलर चारों डायरेक्शन में पानी को फेंक रहा है। ड्रिपिंग में क्या होगा कि पाइप्स और ट्यूब्स को कुछ इस तरीके से अरेंज किया जाएगा कि वो सीधे पौधों की जड़ों में पानी को प्रोवाइड करेंगी। सिंपल बात है। तो इन तरीकों को इस्तेमाल करना चाहिए। यहां पे बता रखा है रेन Water हार्वेस्टिंग के बारे में। <clears throat> Rain water harvesting the process of collecting water from rooftops and directing it to an appropriate location where it is stored for future use. यह भी मैंने आपको बताया। मान लीजिए कहीं तेज पानी बरस रहा है, दो घंटे के लिए बरस रहा है, तो तेज पानी दो घंटे के लिए अगर बरस रहा है, आप आराम से आठ हजार लीटर पानी को बचा सकते हो अगर आपने प्रॉपर Water हार्वेस्टिंग के स्ट्रक्चर्स को लगा रखा है तो।
ठीक है, आगे बात करते हैं Natural Vegetation और Wildlife की। यहाँ पे देखिए कुछ बच्चे एक एग्जीबिशन में गए, हैंडीक्राफ्ट का एग्जीबिशन था, वहाँ पे बहुत अलग-अलग आर्टिकल्स थे, तो उसमें मोना ने एक हैंडबैग को उठाया, तो उसके टीचर ने बताया कि हैंडबैग जूट का बना हुआ है। फिर उसने बोला कि जो बास्केट, लैम्प शेड्स और चेयर्स यहाँ पे आपको बगल में दिख रही हैं, ये केन्स और बैम्बूज की बनी हुई हैं। अगर बैम्बू की बात किया जाए तो हमारा ईस्ट और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, जो नॉर्थ ईस्ट का इलाका है, वहाँ पे बैम्बू बहुत उगता है, वहाँ पे बारिश भी बहुत होती है, ह्यूमिड एनवायरनमेंट है। फिर जैसी ने एक स्कार्फ देखा तो टीचर ने बताया कि ये स्कार्फ सिल्क का बना हुआ है, ये सिल्क मलबरी ट्रीज के थ्रू उगता है, सिल्क वॉर्म के थ्रू। देखिए सिल्क सेरीकल्चर का पूरा प्रोसेस मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं साइंस के एनसीईआरटी किताब में, पहले की वीडियोस को देखिए जाके। ओके, तो यहाँ पे बच्चों को ये समझ में आया कि देखिए हम लोग अपने डेली लाइफ में जो भी इस्तेमाल करते हैं कहीं ना कहीं वो हमारी बायोडाइवर्सिटी से जुड़ा हुआ है, हमारे चारों तरफ जो प्लांट्स हैं, जो नेचुरल प्रोसेसेस हैं, उनसे जुड़ा हुआ है। अब देखिए ये जो Natural Vegetation है, ये Wildlife है, ये जब साथ में जुड़ती है, साथ में एग्जिस्ट करेगी एक नैरो जोन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में, जिसको बोलते हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर बनता है जहाँ पे लिटोस, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर मीट करते हैं। तो ये जो मीटिंग पॉइंट है ना, यहाँ बनता है आपका बायोस्फीयर। ये सब मैं आपको पहले बता चुका हूं। बायोस्फीयर में जो भी लिविंग बींग्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ रिलेटेड हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है अपने सर्वाइवल के लिए। पूरी की पूरी फूड चेन बनती है। अगर फूड चेन का एक भी मेंबर गायब हो जाएगा तो पूरी की पूरी फूड चेन डिस्टर्ब हो जाएगी। और ये जो पूरा लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम बनता है एक जगह पे, इसको बोलते हैं इकोसिस्टम। और इसमें Vegetation और Wildlife वैल्यूएबल Resources हैं। आप देखोगे प्लांट्स हमें टिम्बर देते हैं, प्लांट्स एनिमल्स को शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, प्लांट्स हमें वो ऑक्सीजन देते हैं जो हमें चाहिए, प्लांट्स हमारे एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड को कम करते हैं, हमारे सॉइल्स को प्रोटेक्ट करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा क्रॉप्स को उगाया जा सके, हमें शेल्टर बेल्ट्स प्रोवाइड करते हैं। मैंने बताया था ना आपको पहले शेल्टर बेल्ट्स का क्या कंसेप्ट है, कैसे शेल्टर बेल्ट विंड इरोजन को कम करता है। उसी तरीके से अंडरग्राउंड Water के स्टोरेज को मेंटेन करने में प्लांट्स हमारी मदद करते हैं। Fruits, nuts, latex, oil, gum, medicinal plants, even paper जिसपे हम लिखते हैं वो भी भाई प्लांट से आता है। तो भैया प्लांट्स के इतने काम हैं कि बिना प्लांट के हमारा काम नहीं चल सकता। राइट साइड पे आपको ब्रह्म कमल नाम का एक गुलाब दिख रहा है। Basically this is a medicinal herb, इससे मेडिसिन बनाई जाती हैं। फिर Wildlife की बात करें तो Wildlife में animals, birds, insects, aquatic life forms आते हैं। इन Wildlife से हमको दूध, मीट, हाइड्स, वूल, हाइड्स मतलब स्किन, ये सब चीजें मिलती है जिससे हमारे कपड़े बनते हैं। जो बीज जैसे इंसेक्ट्स होते हैं वो हनी प्रोवाइड करते हैं, मधुमक्खी का छत्ता तोड़ के हम हनी निकालते हैं। फिर यही जो इंसेक्ट हैं, बटरफ्लाईज हैं, बीस हैं, ये पॉलिनेशन करते हैं फ्लावर्स में। फिर यही इंसेक्ट्स एज अ डिकम्पोजर भी काम करते हैं इकोसिस्टम में। जो बर्ड्स हैं वो इंसेक्ट्स को खाती हैं, डिकम्पोजर की तरह भी काम करती हैं। डिकम्पोजर्स की बात की जाए तो वल्चर को तो भूला ही नहीं जा सकता, वल्चर का तो काम ही यह है कि कोई लिविंग एनिमल मर जाए तो ऑब्वियस सी बात है उसके डेड स्कैवेंजर्स, उसके डेड कैरकैस पे ये स्कैवेंज करते हैं, उसको पूरा का पूरा साफ कर डालते हैं, केवल हड्डी छोड़ते हैं। तो देखिए ये वल्चर्स हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, पूरी दुनिया में वल्चर्स को नेचुरल क्लेंजर कहा जाता है, क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट की गंदगी साफ करने का ठेका इन वल्चर्स ने उठाया। अब कहा जाता है कि इंडिया नेपाल में वल्चर्स बहुत मात्रा में मरने लगे, चूंकि एक डाइक्लोफेनाक करके एक पेन किलर है, ये लाइव स्टॉक को ट्रीट करने में काम आती थी। फिर यही जब लाइव स्टॉक मर गया तो इस लाइव स्टॉक को वल्चर्स ने खाया, और वल्चर्स के लिए ये जो डाइक्लोफेनाक है, जो कि कुछ कुछ हद तक एस्पिरिन और आइबुप्रोफेन जैसी होती है, ये एक पॉइजन होता है। तो वल्चर्स बड़ी मात्रा में मरने लगे, इसलिए फिर इस डाइक्लोफेनाक को बैन किया जाए, नहीं तो पता चला कहीं वल्चर्स अगर मर गए तो भाई हमारे एनवायरमेंट से सफाई करने वाले जो ये मैकेनिज्म है, नेचुरल मैकेनिज्म ही गायब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि एक इकोसिस्टम में जितने भी तरीके के आपको एनिमल्स, बर्ड्स, इंसेक्ट्स, ह्यूमंस नजर आ रहे हैं, ये सब एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। यहाँ पे एक प्यारी सी बर्ड दिख रही है आपको, ब्लू किंगफिशर। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए Natural Vegetation की, तो Natural Vegetation का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत चीजों पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है भाई, मॉइस्चर पे डिपेंड करता है। अगर मेजर Vegetation की बात की जाए वर्ल्ड में, तो भैया वर्ल्ड में फॉरेस्ट मिलते हैं, ग्रासलैंड्स मिलते हैं, स्क्रब्स मिलते हैं, टुंड्रा Vegetation मिलती है। तो भाई बहुत जहां, जहां पे बहुत ज्यादा रेनफॉल होगी इक्वेटर के पास, फॉर एग्जाम्पल आपका equatorial rain forest of Amazon basin, Venezuela, ठीक है। तो इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट की अगर आप बात करो, इंडोनेशिया में चले जाइए दोस्तों, तो वहां पे आपको बहुत बारिश होती है, उस बहुत बारिश के चलते आपको घने जंगल दिखेंगे। तो Water सप्लाई अबंडेंट है, ह्यूमिडिटी ज्यादा है, मॉइस्चर ज्यादा है, भैया ट्रीज बड़े बड़े ट्रीज, ऊंचे ऊंचे ट्रीज, एकदम डेंस कैनोपी आपको नजर आएगी। जहां पे जैसे जैसे पानी की क्वांटिटी कम होती जाएगी, ह्यूमिडिटी मॉइस्चर कम होता जाएगा, वहीं वहीं पे ट्रीज का साइज भी कम होता जाएगा, भाई शॉर्ट सेंटर्स ट्रीज नजर आने लगेंगे। तो जहां पे मॉडरेट रेनफॉल होती है वहां पे आपको ग्रासलैंड मिलेंगे, बड़े बड़े ट्रीज बहुत कम मिलेंगे। फिर थॉर्नी श्रब्स और स्क्रब्स उन जगहों पे मिलेंगे जहां पानी होते ही नहीं, जहां रेनफॉल होती ही नहीं, बिल्कुल ड्राई एरियाज में। तो वहां पे जो प्लांट्स मिलेंगे उनकी रीड्स बहुत डीप होंगी, थॉर्नी होंगी, वैक्सी होंगी, ताकि ट्रांसपिरेशन के प्रोसेस के थ्रू, उनकी लीव्स के थ्रू पूरा का पूरा पानी बाहर ना निकल जाए। ट्रांसपिरेशन को बहुत तरीके से मैंने आपको साइंस की किताब में समझाया है। Example tundra vegetation of polar regions, यहाँ पे मॉसेस, लिचन्स मिलते हैं। फिर देखिए दोस्तों, दो सेंचुरीज पहले की बात की जाए, दो सेंचुरीज 200 साल पहले छोड़िए, अभी 40-50 साल की बात कर लीजिए। 40-50 साल पहले भी इस दुनिया में इतने लोग नहीं थे जितने आज की डेट में। लोग बढ़ रहे हैं तो लोगों को खाना खिलाने के लिए हमारा एग्रीकल्चर का प्रोड्यूस भी ज्यादा होना चाहिए। उस एग्रीकल्चर के प्रोड्यूस को बढ़ाए जाने के लिए, एग्रीकल्चर लैंड को लाने के लिए फॉरेस्ट काटे जा रहे हैं। इस फॉरेस्ट को उन लोगों को रहने के लिए भी काटा जा रहा है और उनके लिए एग्रीकल्चर के थ्रू चीजों को प्रोड्यूस किया जा सके इसलिए भी काटा जा रहा है। तो आप देखोगे फॉरेस्ट कवर धीरे धीरे वैनिश हो रहा है। इसीलिए इस फॉरेस्ट कवर को, हमारे Vegetation कवर को भाई साहब बहुत जरूरी है बचाने के लिए, और एग्रीकल्चर को एक्सटेंड करने के लिए फॉरेस्ट काटना ये कहीं से भी सही नहीं है।
फिर अगर बात करते हैं conservation of natural vegetation and wildlife की। देखिए फॉरेस्ट हमारी वेल्थ है, ये जो प्लांट है वो एनिमल्स को शेल्टर देते हैं, एनिमल्स भी प्लांट पे डिपेंडेंट है, तो प्लांट एनिमल्स एक दूसरे पे पूरी तरीके से इंटरडिपेंडेंट है दोस्तों, बात यहाँ पे ये है। ओके, अब अगर क्लाइमेट में चेंजेस होंगे, ह्यूमन इंटरफेरेंसेस होंगे, तो भाई प्लांट्स और एनिमल्स के रहने की जगह चली जाएंगी, लॉस ऑफ नेचुरल हैबिटेट्स होगा, जिसके चलते बहुत सारी स्पीशीज वल्नरेबल हो जाएंगी, इन डेंजर हो जाएंगी, एक्सटेंशन की वर्ज पे पहुंच जाएंगी, बहुत सी हो भी गई है एक्सटेंट। इसीलिए डिफॉरेस्टेशन ना हो, सॉइल इरोजन ना हो, ये पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। तो deforestation, soil erosion, constructional activities, खासकर वो कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज जो कि नेचुरल इकोसिस्टम के साथ इंटरफेयर करती है, फिर फॉरेस्ट फायर, सुनामी, लैंडस्लाइड, ये कुछ ऐसे ह्यूमन और नेचुरल फैक्टर्स हैं जिन्होंने रिसोर्सेज के एक्सटेंशन को बढ़ा दिया है। ऑस्ट्रेलिया में बुश फायर्स लगी जनवरी 2020 में, लास्ट ईयर 2019 में अमेजन रेन फॉरेस्ट में फायर्स लग गई थी। ये एनवायरमेंटल चेंज की वजह से कर रहा है और इन फॉरेस्ट के चलते एक बहुत बड़ा नेचुरल रिसोर्स बर्बाद हो जाता है हमारा। फिर आप देखोगे कि भाई पोचिंग बहुत हो रही है, शिकार होता है पर्टिकुलर स्पेशीज का, उन पर्टिकुलर स्पेशीज को शिकार किया जाता है, कुछ स्पेशीज का उनकी हाइट्स और स्किन्स के लिए शिकार किया जाता है, कुछ का उनके नेल्स के लिए, कुछ का टीथ के लिए, कुछ का हॉर्न्स के लिए, पिकॉक का फेदर्स के लिए, एलिफेंट का उनके हॉर्न्स के लिए। तो tiger, lion, elephant, deer, black buck, crocodile, rhinoceros, snow leopard, ये जितने भी तरीके के ऑस्ट्रिच, पिकॉक, ये जितने भी तरीके के एनिमल्स हैं सब डेंजर में। तो जरूरी है इनको कंजर्व किया जाए, इनके लिए अवेयरनेस बढ़ाई जाए। तो बहुत सारी चीजें की भी गई हैं। तो भाई national park, wildlife sanctuary, biosphere reserve, ये सब बनाए गए हैं ताकि हमारे Wildlife और हमारे Natural Vegetation को बचाया जा सके। National park, wildlife sanctuary, biosphere reserve, ये क्या होते हैं मैंने सब पढ़ा रखा है, मेरी एनवायरनमेंट की सीरीज को देखिए। जरूरी है कि हम लोग अपने वेटलैंड्स को बचाएं, लेक्स को बचाएं, क्रीक्स को बचाएं, ये भी प्रेशियस रिसोर्स है। और हमारे एनवायरनमेंट में एक बैलेंस होना चाहिए, मतलब हम अपने डेवलपमेंट को डेवलपमेंट करें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करें, एक्सप्लॉयटेटिव डेवलपमेंट ना करें। तो कि जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे तो एनवायरनमेंट में जो बाकी फैक्टर्स हैं उनको भी कम नुकसान पहुंचेगा, हम अपने डेवलपमेंट भी कर पाएंगे और एनवायरनमेंट के बाकी फैक्टर्स भी आराम से अपना जीवन यापन कर सकते हैं। शिकार चलता है लोगों में, पाकिस्तान और जो इंडिया के जो राजे रजवाड़े हुआ करते थे पहले शिकार करते थे, आज की डेट में शिकारी शिकार करते हैं, जिसके चलते बहुत सारे बर्ड्स और एनिमल्स एक्सटिंक्ट हो गए या on the verge of extinction पहुंच गए। तो इसके लिए बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स चलाए जा सकें कि जो शिकार करने वाली एक्टिविटी है इन पे रोक लगाया जाए। फिर सोशल फॉरेस्ट्री के भी भाई अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए गए हैं, वन महोत्सव जैसा हो गया, तो इस तरीके के प्रोग्राम रीजनल और कम्युनिटी लेवल पे पढ़ाए जाने चाहिए, चलाए जाने चाहिए। जो स्कूल चिल्ड्रन है उनको बताया जानी चाहिए बर्ड की इंपॉर्टेंस, नेचर की इंपॉर्टेंस, एनिमल्स की इंपॉर्टेंस, उनको समझाया जाना चाहिए उनकी पढ़ाई के समय पे ही कि इन सब चीजों को कंजर्व करना कितना ज्यादा जरूरी है। और बहुत सारी कंट्रीज ने लॉज भी पास किए हैं जिससे बर्ड्स और एनिमल्स की किलिंग को इलीगल बताया गया है।
इंडिया में killing of lions, deers, tigers, great Indian bustards and peacock is illegal. Natural park क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है। Natural park, wildlife conservation और प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में अगर आपको जानना है तो मेरे नाम के साथ इन नेशनल पार्क या फिर Wildlife सेंचुरी को यूट्यूब पे सर्च मार दीजिए, मैंने जो भी वीडियोस बनाई है आपको मिल जाएंगी। फिर एक इंटरनेशनल कन्वेंशन बनाया गया CITES, Convention of International Trade in Endangered Species. इसका क्या है, इस CITES की लिस्ट में बहुत सारी ऐसी स्पेशीज हैं एनिमल्स और बर्ड्स की जिनकी लिस्टिंग कर दी गई और कहा गया है कि भाई इनमें ट्रेड प्रोहिबिटेड है, इनका कोई भी आइटम ट्रेड नहीं किया जाएगा। तो इनकी हंटिंग, इनके आइटम्स में ट्रेड, इनका मारना इलीगल है उन सारी कंट्रीज में जिसको, जिसने CITES कन्वेंशन को साइन किया है। और यह भी बोला जा रहा है यहां पे दोस्तों कि प्लांट्स और एनिमल्स का कंजर्वेशन एक सिटीजन की, सिर्फ इंडियन सिटीजन की नहीं, एक ग्लोबल सिटीजन की एथिकल ड्यूटी है। यहाँ पे एक हर्ड ऑफ चीतास दिख रहा है, काजीरंगा नेशनल पार्क में यहाँ पे एलिफेंट्स दिख रहे हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे बायोस्फीयर रिजर्व बता रखा है क्या है। देखिए इंडिया में Wildlife सेंचुरी हो गई, Wildlife सेंचुरी के बाद सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन नेशनल पार्क, उसके बाद बायोस्फीयर रिजर्व। प्रोटेक्टेड एरियाज क्या होते हैं, कम्युनिटी, कम्युनिटी रिजर्व्स क्या है, कम्युनिटी फॉरेस्ट क्या है, बाकी कितने भी तरीके के प्रोटेक्टेड एरियाज हैं इंडिया में, सब पे मैंने वीडियो बना रखी है, एनवायरमेंट की प्लेलिस्ट में जाइए। यहाँ पे CITES के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है गवर्नमेंट्स के बीच में। क्या काम है इसका, specimens of wild animals and plants का इंटरनेशनल ट्रेड को नहीं कराना है, और इस तरीके का इंटरनेशनल ट्रेड नहीं होना है कि ये Wildlife और प्लांट्स का सर्वाइवल थ्रेटन हो जाए। तो अगर किसी कंट्री में कोई Wildlife एनिमल या प्लांट इंडेंजर्ड है, उसको नुकसान पहुंचा है, वल्नरेबल है, तो उसके स्पेसिमेन में ट्रेड नहीं होगा। 5000 स्पेशीज ऑफ एनिमल्स को आइडेंटिफाई किया गया है इसमें और 28000 स्पेशीज ऑफ प्लांट्स को आइडेंटिफाई किया गया इसमें, जैसे bears, dolphins, cacti, corals, orchids, aloes कुछ एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे दोस्तों ये चैप्टर खत्म होता है। बहुत जल्दी मैं आपके साथ अगले चैप्टर के साथ आऊंगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रही हो। वीडियो में कोई भी कमी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइए। एक एक लाइन समझा रहा हूं मैं दोस्तों आपको। Thank you for watching, have a great day.